नमस्कार दोस्तों, लगभग हर कोई रात को सोने से पहले पानी का गिलास या फिर पानी से भरी बोतल सिरहाने रखता है और इसे लोग अपनी सहूलियत बताते हैं, लेकिन वो ये नहीं जानते कि जाने अनजाने में ये लोग अपने लिए कितना शुभ काम कर रहे हैं। तो इसकी पूरी जानकारी लेने के लिए अंत तक जरूर देखें वीडियो। दुनिया में हजारों लाखों लोग मानसिक रोग के शिकार हैं, लेकिन पानी का एक गिलास आपकी ये परेशानी दूर कर सकता है। दरअसल पानी की अपनी एक खासियत है कि ये नकारात्मक तत्वों को अपनी ओर आकर्षित कर लेते हैं और उन्हें खत्म कर देता है। जी हाँ, बिल्कुल सही है। अगर आप एक गिलास पानी को रात को सोने से पहले अपने बेड के नीचे रखकर सोएं तो ये नकारात्मक ऊर्जा को समाप्त करने में मददगार साबित होगा। रात को भरे पानी का गिलास रखने से नकारात्मक ऊर्जा को अवशोषित कर लेता है। सुबह इस पानी को नाली में या कहीं बाहर फेंक दें। दूसरे दिन उसी गिलास में दूसरा ताजा पानी भरकर रखें। आप जब तक चाहें इस प्रक्रिया को कर सकते हैं। दोस्तों, पानी के इस टोटके को करने में किसी तरह का कोई मेहनत नहीं लगती और ना ही किसी तरह से आपके समय की बर्बादी होती है। इसके अलावा चलिए अब आपको कुछ ऐसी और चीजें बताते हैं जिन्हें रात को सोते समय सिरहाने नहीं रखना चाहिए। पर्स या बटुआ कभी सिरहाने रखकर नहीं सोना चाहिए। ऐसा करने से बेवजह खर्च बढ़ते हैं। सोते समय कभी भी जूते चप्पल हमारे सिरहाने के पास या बेड के नीचे नहीं होने चाहिए। इससे सेहत और धन दोनों की ही हानि होती है। सिरहाने जूते चप्पल रखकर सोने से बुरे सपने भी आते हैं। नील कटर, ब्लेड और कैंची इत्यादि सिरहाने रखकर न सोएं, इससे पुरुषार्थ में कमी आती है। चलिए अब आपको बताते हैं ज्योतिष के अनुसार सोने से पहले क्या काम करना चाहिए। सोने से पहले हर रोज कपूर जलाकर सोएंगे तो आपको बेहद अच्छी नींद आएगी। इसके अलावा सोने से पूर्व आप बिस्तर पर वो बातें सोचें जो आप जीवन में चाहते हैं। जरा भी नकारात्मक बातों का ख्याल न करें, क्योंकि सोने के पूर्व के 10 मिनट तक का समय बहुत संवेदनशील होता है, जबकि आपका अवचेतन मन जागृत होने लगता है और उठने के बाद का कम से कम 15 मिनट का समय भी बहुत ही संवेदनशील होता है। इस दौरान आप जो भी सोचते हैं वो वास्तविक रूप में घटित होने लगता है। लेकिन ध्यान रहे कि सोते समय कभी दक्षिण और पूर्व में पैर न रखें। पैरों को दरवाजे की दिशा में कभी न रखें। इससे सेहत और समृद्धि का नुकसान होता है। पूर्व दिशा में सिर रखकर सोने से ज्ञान में बढ़ोतरी होती है। दक्षिण में सिर रखकर सोने से शांति, सेहत और समृद्धि मिलती है। तो वहीं झूठे मुंह और बगैर पैर धोए नहीं सोना चाहिए। अगर आप इन टिप्स को फॉलो करते हैं तो निश्चित ही आपको अपनी जिंदगी में नकारात्मक फर्क महसूस होगा। kundli tv डेस्क से दीक्षा गुप्ता की रिपोर्ट।
इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ ही अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।